Hello everyone, welcome to my channel. I hope you all are great. So दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने डिस्कस करा सहायक संधि एक्चुअल में क्या थी और सहायक संधि की क्या शर्तें थी। अगर दोस्तों आपको सहायक संधि के बारे में नहीं पता है तो आप मेरी पिछली वीडियोस देख सकते हैं। ठीक है, आज हम देखेंगे सहायक संधि करने के बाद यहाँ पर राज्यों पर क्या असर पड़ा, राजाओं पर इसका क्या असर पड़ा, ठीक है, और कैसे कैसे यहाँ पर जो अंग्रेज़ी शासन ये कानून लाए थे, सहायक संधि लाए थे, इन्होंने कितनी चालाकी से इसका फ़ायदा उठाया और इस संधि के ज़रिए यहाँ के राजाओं को, नवाबों को अपने चंगुल में फांस लिया। ठीक है, तो बहुत फ़ायदा हुआ दोस्तों सहायक संधि से। इसको लाने वाले भारत के जो अंग्रेज़ी शासन के lord governor general Lord Cornwallis थे, जिनका पोर्ट्रेट आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या असर पड़ा, क्या प्रभाव पड़ा, क्या इम्पैक्ट पड़ा सहायक संधि का यहाँ पर भारतीय राजाओं और नवाबों पर। Lord Wellesley की इस संधि से कंपनी को बहुत फ़ायदा हुआ। इस संधि ने हकीकत में ब्रिटिश सल्तनत की जड़ें हिंदुस्तान में अच्छी तरह मजबूत कर दी। उसने ब्रिटिश राज्य को एक एकजुट सल्तनत में परिवर्तित किया। एक विद्वान ने लिखा है, सल्तनतवादी प्रवृत्ति का होने के कारण उसने हिंदुस्तानी राजाओं पर यह पॉलिसी बरबस थोपी थी और उनके राज्यों को अंग्रेजी सत्ता में विलीन कर लिया था। दोस्तों यहाँ पे सल्तनतवादी का मतलब होता है ऐसे लोग या ऐसा देश जो अपनी सल्तनत को बढ़ाया करता है। ठीक है, वो अपनी सीमाओं को लगातार बढ़ाया करता है, वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने देश को बढ़ाना चाहता है, ज़्यादा से ज़्यादा देशों को गुलाम बनाकर उसके रिसोर्सेज यूज़ करना चाहता है। तो ऐसी सोच को, ऐसे लोगों को, ऐसे देश को सल्तनतवादी सोच या सल्तनतवादी देश कहते हैं। ठीक है, तो इसी मारे कहा है सल्तनतवादी प्रवृत्ति का होने के कारण उसने हिंदुस्तानी राजाओं पर यह पॉलिसी बरबस थोपी। किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने या इनडायरेक्टली अंग्रेज़ी गवर्नमेंट में, क्योंकि अंग्रेज़ जैसा हम जानते हैं वो उपनिवेश बनाते थे, पहले उन्हीं का राज्य था, बाद में धीरे धीरे अमेरिका सुपर पावर बना वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद थी, और उनके राज्यों को अंग्रेज़ी सत्ता में विलीन कर लिया। तो ऐसे ही यहाँ पर सहायक संधि लाए अपनी सल्तनत को बढ़ाने के लिए। तो निजाम में से संबंधित कंपनी ने खरदा के जंग में मराठों के खिलाफ निजाम को सहारा देने का वचन दिया, लेकिन मदद नहीं दी। इससे खरदा में निजाम की पराजय हुई और सहायक संधि स्वीकार कर ली। यानी पहले क्या करा, मरा जो कंपनी थी यहाँ निजाम के मराठ, उन्होंने कहा कि आप जंग लड़िए मराठों के खिलाफ, हम अपनी, हम आपको।
सहायता देंगे, लेकिन जो अंग्रेज़ थे उन्होंने मदद नहीं करी। फिर उसके बाद वहाँ के निज़ाम ने मजबूर होकर सहायक संधि साइन करी, सहायक संधि करी, जिसकी वजह से उसको सारी शर्तों को मानना पड़ा, जो कि हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। और धीरे धीरे वो जाल में फंसता गया। देखते हैं धीरे कैसे ये फंसते थे। अवध राज्य, वेलेजली ने अवध अवध के नवाब को सहायक संधि स्वीकार करने के लिए मजबूर कर दिया। अब मजबूर कर देते थे दोस्तों, कुछ ऐसी परिस्थितियाँ क्रिएट हो जाती थी, कुछ कर हो जाते थे, या जो परेशान जो राजा होता था वो आर्थिक रूप से परेशान हो जाता था, या उसके जो दुश्मन थे, जो उसके पड़ोस पड़ोसी राज्य थे, वो उस पर हमला कर देते थे। तो ऐसी मजबूरी पर वेलेजली वहाँ पे आते थे, कहते थे भैया साइन कर लो, हम आपकी मदद करेंगे। और वहाँ पे बेचारा जो राजा होता था वो मजबूर होता था, वो कहते चलो ठीक है, इधर भी खाई उधर दिखाई, इससे अच्छा है कि हम इनसे संधि कर लेते हैं। इसलिए अवध में मददगार फौज रख दी गई, जिसके खर्च के लिए लॉर्ड वेलेजली ने उससे उसका आधा राज्य ले लिया। अब उसके पास ज़्यादा पैसा नहीं था, इसके लिए उसने क्या करा कि आप ऐसा करिए, आप हमारा आधा राज्य ले लीजिए, जिसकी वजह से वहाँ अराजकता फैल गई, क्योंकि जितना भी कर होता था वहाँ पर वो वेलेजली रख लेता था, और वो या तो लंदन चला जाता था, इंग्लैंड चला जाता था, या और जो बचता था वो यहाँ पर अपनी सेना के खर्च में वहन में लगा देता था। और यहाँ के राज्य को क्या मिलता था अवध के नाम कुछ नहीं। इससे धीरे धीरे जो वहाँ अवध का राजकोष था वो धीरे धीरे ख़जाना था, सरकारी ख़जाना था, वो ख़त्म होने लगा। सरकार वहाँ पे जो नवाब, उस पास पैसा नहीं है, तो जनता क्या धीरे धीरे गरीबी की तरफ बढ़ने लगी, जिससे असंतोष राज्य में फैल गया, तो अराजकता फैल गई। वेलेजली के इस निंदई काम की सभी तारीखकारों ने आलोचना की है। अब देखिए कैसे कैसे दोस्तों यहाँ पर, अब यहाँ पे एक थे दोस्तों टीपू सुल्तान, जिन्होंने सहायक संधि आ, आ, मानने से, स्वीकार करने से मना कर दिया कि हम कार्निवॉलस के धोखे में नहीं आएंगे। वो देख रहे थे कैसे वहाँ पर जिन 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 राज्यों ने सहायक संधि करी है, वहाँ के जो राजा थे वो बिल्कुल कठपुतली से बन गए थे अंग्रेज़ी सरकार की, अंग्रेज़ी गवर्नमेंट की। तो वो जो टीपू सुल्तान था इस बात को भली भांति जानता था। वो जानता था कि अगर मैंने सहायक संधि करी तो मैं सिर्फ मात्र एक कठपुतली की तरह बन के रह जाऊंगा, जो किसके हाथों में होगी, अंग्रेज़ों के हाथ होगी। और वो मेरी, और वो काफ़ी अच्छा राजा था टीपू सुल्तान, और उसने कब बहुत ही बहादुरी से लड़ाई करी। मैसूर राज्य, टीपू सुल्तान मैसूर के तीसरी जंग में हुई अस्त मशगूल हालत को सुधारने में लगा हुआ था। वह फ्रांस, अफगानिस्तान और अरब के राजाओं से नज़दीकियां करने की कोशिश में हम्म, अब मिल गया है। सुधारने में लगा था। वह फ्रांस, अफगानिस्तान और अरब के राजाओं से नज़दीकियाँ करने की कोशिश में था, इसलिए अंग्रेज़ों से जंग होना निश्चित हो गया था, क्योंकि वो अंदर ही अंदर अब वो जान चुके, जो अंग्रेज़ जानते थे कि जो टीपू सुल्तान है वो सहायक संधि नहीं अपनाएगा। दोस्तों एक टीपू सुल्तान का एक कथन था, वो कहते थे कि एक दिन बहादुरी से जीना अच्छा है, सौ साल बकरी बनकर अच्छा है कि एक दिन बहादुरी के साथ मर जाओ। तो वो जानता था कि टीपू सुल्तान है ये बहुत ही स्वाभिमानी राजा है और काफ़ी बहादुर भी है, ये इतनी जल्दी और ये सहायक संधि नहीं करेगा। तो वो जानता था और इसकी तरफ से जो अंग्रेज़ थे वो भी सशंकित हो गए थे कि अब अंदर ही अंदर क्या कर रहा है, युद्ध की तैयारी कर रहा है, जो कि ये टीपू सुल्तान कर रहे थे। वह फ्रांस, अफगानिस्तान और अरब के राजाओं से नज़दीकियाँ करने की कोशिश में था, इसलिए अंग्रेज़ों से जंग होना निश्चित हो गया। सत सेवनटीन हंड्रेड नाइन्टी नाइन ईस्वी में मैसूर के चौथे जंग में पराजित होकर टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टम दुर्ग में पनाह ली थी। भयंकर जंग में दुर्ग दुर्ग के फाटक पर टीपू मारा गया। बहुत बहादुरी से दोस्तों युद्ध करा। और इसमें देख लें यहाँ पर lord Wellesley हैं और यहाँ पर आपके टीपू सुल्तान की यहाँ पे लाश पड़ी। ये पोर्ट्रे है दोस्तों, उस समय वो तो था नहीं कैमरा, तो ये पोर्ट्रे बनाया, कुछ इस तरह का सीन रहा होगा जब टीपू सुल्तान आ, मारे गए। कि फाटक पर टीपू मारा गया। वेलेजली ने उससे पूर्व के हिंदू राजा को सहायक संधि के लिए तैयार कर लिया और उससे पहले जो वहाँ का शासक था उसके साथ दोस्तों, क्योंकि ये जानते थे, ये सब बताएँ लिखा पढ़ी से करते थे, इनके ऊपर कोई उंगली ना उठा सके, तो उन्होंने क्या करा, आप चाहते तो क्या कर सकते थे, वहाँ पर हमला करके अपने हाथों में ले लेते, मगर क्या होता फिर इनकी थू थू हो जाती वहाँ पर। फिर और जो राजा होते कहते कि आप वहाँ के जो अंग्रेज़ हैं जो इंग्लैंड से आए वो अब यहाँ पर अपना यहाँ के लोगों पर जुल्म कर रहे हैं, तो इनके ऊपर लांछन भी लगे। इसके लिए क्या करा, वहीं के वहाँ के राजा को उसको गद्दी बैठा लिया और उसके साथ सहायक संधि कर ली। और सहायक संधि के ज़रिए क्या होगा, तो पूरी जो जिम्मेदारी होगी वो किस पे आ जाएगी, जवाब पे आ, नवाब पे आ जाएगी, वहाँ के राजा पे आ जाएगी। तो सब लोग जो होगा वो उस पे होगा, जो भी वहाँ पे मुश्किलें आएंगी उस वो सबके लिए ज़िम्मेदार वहाँ का राजा होगा। और पीठ पीछे वहाँ पर जो बिहाइंड द सीन जितनी प्रॉब्लम्स होती थी, ये सब वहाँ की अंग्रेज़ी गवर्नमेंट, वहाँ के लॉर्ड जो लॉर्ड गवर्नर जनरल होते थे, वो संधियों के ज़रिए क्रिएट करते थे। तो इस तरह कंपनी मैसूर राज्य की ताकत से आ, मैसूर राज्य की ताकत से डर से मुक्त हो गई। तो जो मैसूर का अब धीरे धीरे जितने भी पहले राज्य थे उन्होंने सहायक संधि के ज़रिए अपने आ, अपने काबू में कर लिया था, मगर सिर्फ मैसूर था जो इनकी गले की हड्डी बना हुआ था और उन्हें और इस राज्य को भी अब इन्होंने ख़त्म कर दिया और इस राज्य के विद्रोह का डर इनके मन से निकल गया। अब यहाँ पर ये शासन कर सकते थे। अब दोस्तों वेलेजली और मराठे, अब यहाँ पर मैसूर में टीपू सुल्तान को ने हरा हरा लिया। अब बचे दोस्तों इनके सामने जो मुश्किल थी, जिनसे इनके इनको अंग्रेज़ों को सहायक संधि करनी थी, वो थे मराठे। तो वेलेजली और मराठों के बीच में क्या संघर्ष हुआ देखते हैं दोस्तों। मराठे काफ़ी वक्त तक वेलेजली की सहायक संधि पर दस्तखत करने से बचते रहे, लेकिन इस वक्त मराठा ताकत कम हो रही थी। दौलत राव सिंधिया, जसवंत होलकर, पेशवा बाजीराव द्वितीय वगैरह मराठा राजाओं के बीच संघर्ष चल रहा था। यानी ये सब जो मराठा थे, ये जो राजा थे, वो एक दूसरे के से लड़ रहे थे। तो यही दोस्तों गलती होती है कि हम लोग एक दूसरे से लड़ते रहते हैं, कोई बाहर ही आके उसका फ़ायदा उठा लेता है, जैसे कि यहाँ पे अंग्रेज़ों ने करा। इस संघर्ष में पेशवा पूरी तरह पराजित हो गया, इसलिए पेशवा ने अंग्रेज़ों से मदद मांगी। इस तरह वेलेजली ने मौका पाकर फ़ौरन उसे सहायक संधि करने के लिए मजबूर हो गया। वहाँ का जो मराठा राजा का पेशवा थे, बाजीराव पेशवा, उसने वो सहायक संधि करने के लिए मजबूर हो गया। इस संधि की वजह से 26 लाख रुपए सालाना आय के साथ साथ कुछ जिले सहायक सं, सहायक फौज को का, का खर्च वहन करने के लिए कंपनी को प्राप्त हुए। यानी उसको 26 लाख रुपए देने पड़ते। साथ ही साथ जो फौज जो देते थे मदद के लिए, उसका वहन भी पेशवा को वहन करना पड़ता था, उठाना पड़ता था। तो ये ये आ, ये कुछ चीज़ें उसको देनी पड़ती थी।
तो वेलेजली ने बरार के भोसले राजा और सिंधिया को मराठा जंग में पराजित करके उन्हें संधि मानने मानने के लिए मजबूर कर दिया। अब इस तरह से जो बरार के भोसले थे और सिंधिया थे मराठा जंग में, उनको भी हरा दिया और उनसे भी संधि कर ली। धीरे धीरे संधि करते जा रहे हैं और भारत के जो छोटे छोटे राज्य हैं उसको अपने कब्जे में लेते जा रहे हैं। तीसरे मराठा में, तीसरे मराठा जंग में होलकर को कई जंगों में हराकर वेलेजली ने उससे भी अपनी शर्तें स्वीकार करवा ली। इस तरह मराठों की ताकत का अंत हो गया। दूसरे राज्य, दूसरी राज्य ने क्या हुआ, इन राज्यों के अलावा वेलेजली ने कई छोटे छोटे राज्यों के राजाओं को पेंशन वगैरह देकर उनके राजाओं को पूरी रूप से अपने अधिकार में ले लिया। यानी वो कहते थे कि आप काहे भैया पढ़ते हैं, सब हमें दे दीजिए, हम चला लेंगे, जो कर होगा हम इकट्ठा कर देंगे। आप ऐसा करिए कि हम इतने लाख रुपए, कितना होता था कहीं छब्बीस लाख रुपए, तेरह लाख रुपए, पचास लाख रुपए कि हम आपको सालाना देंगे और आप हमें अपना राज्य ले लिए और आप सिर्फ पेंशन आप लीजिए। आप बूढ़े हो गए, अब आप, आपसे राज्य ऐसे संभाला नहीं जाता है, अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे करेंगे और हम बड़े अच्छे तरीके से करेंगे। देखिए दूसरे राज्य भी तो हैं, वो भी तो हमारे ऊपर हैं, हम भी तो चला रहे हैं। तो ये सब झांसा देके दूसरे राज्यों, जो छोटे छोटे राज्य थे, वो बेचारे छोटे से राज्य, उनके पास सेना ही नहीं, तो वो क्या करते थे, वो डर के मारे वो उनको यहाँ के जो अंग्रेज़ी, अंग्रेज़ गवर्नर जनरल थे उसके हाथों में दे देते थे। कर्नाटक, तंजौर, सूरत और फर्रुखाबाद का राज्य पेंशन वगैरह देकर पूरे रूप से ब्रिटिश राज्य में मिला लिया गया। अब इसमें कौन थे जिनको पेंशन के लालच देके मिलाया गया? ये एक था कर्नाटक, तंजौर, सूरत और फर्रुखाबाद। इस तरह वेलेजली ने हिंदुस्तान में ब्रिटिश सत्ता की हालत को मजबूत बनाया और ब्रिटिश सल्तनत का विस्तार किया। और इसके ज़रिए क्या हुआ, यहाँ पर जो अंग्रेज़ी राज्य थे उसके जो कदम थे, उसके जो पैर थे और ज़्यादा मजबूत हो गए और गहरे जम गए। अब देखिए इसके फैस, इसके फ़ायदों को डिस्कस करते हैं। सहायक संधि के क्या फ़ायदे हुए, the advantage of the subsidiary alliance. सहायक संधि के फ़ायदे कई रहे। इस संधि से, इस संधि के ज़रिए कंपनी को आर्थिक और राज्य की पॉलिसी दोनों के फ़ायदे काफ़ी मात्रा में प्राप्त हुए और आर्थिक मदद भी उनको मिल रही थी, भैया जो पैसा मिल रहा था वो भी, और राज्य पॉलिसी थी वो भी ये खुद डिसाइड करते थे। उनका अंग्रेज़ी रेजिमेंट तो होता ही था, वो क्या करता था, दखल अंदाजी करता था, वो ऐसे ही कानूनों पर अपनी सहमति देता था जो, जिनसे जो अंग्रेज़ी गवर्नमेंट हो उसको फ़ायदा हो। हिंदुस्तान में कंपनी की सबसे बड़ी सत्ता स्थापित हो गई। कंपनी की दौलत और सामग्री दोनों में काफ़ी बढ़ोतरी हुई, उनके रिसोर्सेज भी बढ़ रहे थे और दौलत भी बढ़ रही थी। कई राज्यों में के खर्चे पर रखी जाने वाली फ़ौजों का इस्तेमाल कंपनी ने अपने सल्तनत विस्तार में किया। अब धीरे धीरे इन फैस और जो पैसा जो मिलता था वो क्या करते थे, यहाँ पर और सल्तनत अपनी जो, अपने जो राज्य थे अपनी राज्य को सीमाओं में बढ़ाने में लगा देते थे। सहायक संधि के ज़रिए हिंदुस्तान के राज्यों से दूसरी यूरोपीय जातियों का प्रभाव खत्म कर दिया।
वह इससे फ्रांसीसियों का प्रभाव पूरी तरह खत्म हो गया। और हम जानते हैं कि अंग्रेज़ों के अलावा और भी यहाँ पर लोग थे जो अपने दांत गड़ाए हुए थे, ऐसे फ्रांसीसी हैं, पोर्टुगीज़ है। पोर्टुगीज़ तो पहले ही जा चुके थे, बस फ्रांसीसी बचे थे जो अंग्रेज़ों के प्रतिद्वंदी थे। तो सहायक संधि के ज़रिए यहाँ पे क्या करा, अंग्रेज़ों ने भी, अंग्रेज़ों ने फ्रांसीसियों को भी भगा दिया। अब देखिए, वेलेजली ने मराठों की ताकत का विनाश कर मुगल बादशाह शाह आलम को कंपनी के संरक्षण में लाकर कंपनी की प्रतिष्ठा और गौरव में बढ़ोतरी की। मददगार संधि के नुकसान, अब क्या नुकसान हुए, जितने भी नुकसान हुए दोस्तों, और हाँ सहायक संधि को दोस्तों मददगार संधि भी कहते हैं, तो कंफ्यूज ना होइएगा, ओके। तो चलिए क्या नुकसान हुए, देखिए दोस्तों जितने भी नुकसान हुए वो अपने देश को हुए, ओके। और जो ये जो अंग्रेज़ी गवर्नमेंट थे ये लाही इसी मारे थे, समझ रहे हैं, तो इनको कहाँ नुकसान होने वाला था। इस संधि से कंपनी को बहुत फ़ायदा हुआ, लेकिन हिंदुस्तानी राज्यों और आम हिंदुस्तानी आवाम को इससे कई नुकसान हुए, जो कई हैं। पहला, हिंदुस्तानी राजाओं का अपने राज्य पर कोई राज्य की पॉलिसी अधिकार नहीं रह गया था। जो पॉलिसी होती थी वो कौन, हिंदुस्तानी थोड़ी ना डिसाइड करते थे, वो तो भैया अंग्रेज़ी रेजिमेंट डिसाइड करता था, इसी मारे तो वो रखा गया था। वे अब नाम मात्र के राजा रह गए थे, क्योंकि ब्रिटिश रेजिडेंट उनके हर दिन के शासन में बहुत दखलंदाजी करता था। कंपनी की फ़ौज का खर्च इन्हीं राजाओं को वहन करना पड़ता था। जितना भी खर्च था, काफ़ी बड़ा सेना होती थी भैया, सेना का काफ़ी खर्च होता है, उनको हथियार देना है, उनका खा उनको खाना देना है, उनको सैलरी देना है, और भैया दो तीन तो होते नहीं, हज़ारों की संख्या में सैनिक होते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा खर्च होता था। और इसके और इसके सर और इन सब की ज़िम्मेदारी से यहाँ के जो अंग्रेज़ थे उन्होंने पल्ला झाड़ लिया था, कहीं भैया ये आपकी सेना है, ये आपकी सहायता करती है, तो आप इतना सा आप इनका खर्च भी उठा लीजिए, और हमारे राजा आ जाते थे बहकावे में। तीसरा, अंग्रेज़ी फ़ौज रखने की मजबूरी के कारण राज्यों राजाओं को हिंदुस्तानी सैनिकों को अपनी फ़ौज की नौकरी से निकालना पड़ा। अब देखिए क्या हुआ, इतना ज़्यादा खर्च था, उनको सैलरी देना है, उनको तनख्वाह देना है, उनको वेतन देना है, और और भी खर्चे होते थे सेना के। तो इससे क्या हुआ, और अंग्रेज़ी जो सैनिक थे इनको रखना मजबूरी था, जिन्होंने सहायक संधि करी है। तो उन्होंने क्या करा, जो अब जो नवाब था उसका ख़जाना धीरे धीरे खाली हो रहा था, क्योंकि जो आधे रिसोर्सेज थे वो सहायक संधि के ज़रिए किसके हाथों में चले गए थे, अंग्रेज़ों के हाथों में चले गए थे। तो और जो आय थी वो लिमिटेड थी, और जो आपके साथ जो सैनिक थे वो बढ़ गए थे, तो अब कैसे मैनेज करा जाए। तो ऐसे में क्या करा राजा ने, जो हिंदुस्तानी राजा थे उनको बाहर निकाल दिया, क्योंकि अंग्रेजी राजा को तो रख नहीं सकते, वो तो सहायक संधि की शर्त थी। तो क्या करा, धीरे धीरे इन्होंने जो भारतीय राजा थे उनको बाहर निकाल दिया, ठीक है। और धीरे धीरे फिर क्या हुआ, यहाँ पर जो भारतीय थे धीरे धीरे वो बेरोज़गार होने लगे, और इससे ही जाकर वो क्या हुआ, बहुत सारे जो अदर ग्रुप्स थे वो बन गए, और इससे जहाँ के जो सैनिक थे वो विद्रोह करने लगे, किसके खिलाफ, अंग्रेज़ी अंग्रेज़ी गवर्नमेंट के ख़िलाफ़। जैसे पिंडारी इंडारी थे और ये सब वजूद में आए। ये सब पहले सैनिक थे, मगर सहायक संधि की वजह से, पैसे की कमी की वजह से राजा ने इनको निकाल लिया, उन्होंने अपने ग्रुप से बना लिए अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए। सैनिकों को अपनी फ़ौज की नौकरी से निकालना पड़ा। ऐसे सैनिक बेरोज़गार होकर अंग्रेज़ों के दुश्मन बन गए। जब हिंदुस्तानी राजाओं की आर्थिक हालत शोचनीय होने लगी, यानी बहुत बेकार होने लगी, आर्थिक माली हालत से बहुत कमज़ोर होने लगे बेचारे, तो उन्होंने आवाम पर ज़्यादा कर लगाने शुरू कर दिए। तो क्या होगा, अब उनके पास ख़जाने में पैसा ही नहीं है, उनका जो सरकारी ख़जाना है, रिसोर्सेज सारे किसके पास हैं, वो अरे राजा, अरे अंग्रेज़ी सरकार के पास है, अंग्रेज़ी गवर्नमेंट के पास है, तो अब उसके पास पैसा कहाँ से आए। तो इससे क्या करा राजाओं ने, अपने जो आवाम थे उसके ऊपर जो कर थे वो बढ़ा दिए, जिससे आवाम को भी कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा। इतना ही नहीं, राज्य की हिफाजत की जिम्मेदारी से मुक्त होकर उन्होंने खुद को भोग विलास में डुबो लिया। अब देखिए दोस्तों, इसकी पूरी जिम्मेदारी दोस्तों किसके ऊपर जा रही है, राजा के ऊपर, मगर इसका जिम्मेदार कौन है, ब्रिटिश गवर्नमेंट। देखिए तो इस तरह से दोस्तों ये इतने चालाक थे, इसी मारे सहायक संधि करते थे, डायरेक्ट जाके नहीं करते थे, क्योंकि अगर डायरेक्ट कब्जा कर लेंगे तो क्या होगा, पूरी अकाउंटेबिलिटी, पूरी जिम्मेदारी इनके ऊपर होगी, जिससे उनका नैतिक पतन हुआ। अब क्या हुआ, अभी काम वाम नहीं करते थे, अब क्या करते थे, यहाँ पे शराब, मदिरा, नाच गाना इनके दरबार में चला करता था। हिंदुस्तानी राज्यों ने हालांकि ये संधि की तो अपनी हिफाजत के लिए थी, लेकिन इससे वे और ज़्यादा असुरक्षित हो गए, यानी आसमान से गिरे और खजूर पे अटके, ये ऐसी हालत हो गई थी। उन्हें हर वक्त ये डर रहता था कि अगर वे अंग्रेज़ी फ़ौजों का खर्च ना दे पाए तो कंपनी उनके प्रदेशों को हड़प लेगी। इतना ही नहीं, अगर वे संधि की शर्तों का पूरा पूरा पालन करते रहते रहें तो उसके बाद भी ये गारंटी नहीं थी कि कंपनी उनके प्रदेश प्रदेशों को नहीं हथियाएगी, क्योंकि जानते थे, अब धीरे समझ गए थे कि ये जो अंग्रेज़ हैं, इनकी जो नज़र है, इनके जो दांत हैं हमारे राज्यों पे गड़े हैं, इनसे हम खुशी में रहे, हमारी जनता खुशी में रहे, इससे इनका लेना देना कुछ नहीं है। इससे अब राज्यों में एक असुरक्षा की भावना रहने लगी। तो ये दोस्तों कुछ नुकसान थे, ये प्रभाव थे जिससे जो या सहायक संधि की वजह से हमारे हुए और हमारा जो देश था धीरे धीरे गरीबी की तरफ बढ़ने लगा। तो ये दोस्तों थी पूरी स्टोरी सहायक संधि की, उसके फ़ायदे, उसके नुकसान। तो दोस्तों ये थी पूरी वीडियो, ठीक। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें।